आज हम क्लास 12 की फिजिक्स को पढ़ेंगे ठीक है हमारा जो चाप्टर चल रहा था वो थोर्ड चाप्टर था करेंट इलेक्रिसिटी जिसमें हम सेल्स पढ़ चुके थे आज जो हमारा टॉपिक होगा वो है सेल्स in series and in parallel means combination of cells so combination of cells होता क्या है सबसे पहले इस बात की बात करते हैं तो combination of cells means a combination कि और सेल्स कार्ड और बैटरी अगर हम सेल्स के कॉंबिनेशन की बात करें तो सेल्स से मिलकर क्या बनता है क्या फॉर्म होता है एक बैटरी फॉर्म होती है इस बात करें तो आपने गर में पैंसल से जो आप बोलते हैं ना जो घड़ी में लगती है वाल वाच में लगती है या रिमोर्स में लगता है जो शोटी वाली सेल्स यह अगर सिंगल यूनिट है तो सेल्स है इस तरह से मैंने कहा कहा कि यह एक सेल्स हो गई और अकेले सेल्स और इनको कॉम्बिनेशन में कर दिया लाइक सब्सक्रियों मैंने ऐसे लगा दिया एक के पीछे एक ठीक है ना ऐसे मैं सेल्स लगाता जा रहा हूं तो यह कॉम्बिनेशन क्या कहला रहा है यह कॉम्बिनेशन कहला रहा है बैटरी अब कॉम्बिनेशन और सेल्स में होते हैं हम उनको कैसे अगर इसका हैड माने इसको टेल माने तो यह दूसरे वाले का टेल है और दूसरे वाले का यह हैड है इसी तरह से यह भी हैड है और तो है तो जोड़ रहे हैं तो एस रसेस्टेंस जैसा रसेस्टेंस की बात हम करते तो यह भी क्या है सीरीज में connected है तो यह तो एक टाक्टिकल फिगर हो गया हमारा ठीक है अब तो ऐसा क्यों करते हैं इसका साथ-साथ माँ अगर हम बात करें सिंगल सेल की असिंगल सेल प्रोवाइट अफीपल करन बहुत कम करन्ट देता है इन ओडर तो गेट हायर करन्ट इन सब्सक्राइब वी ओफेन यूज अ कॉंबिनेशन ऑफ सेल्स टू और मोर सेल्स बहुत सारे लगा सकते हैं वह एक अकेला सेल बहुत छोटा सा करन्ट थोड़ा सा करन्ट दे रहा है ज्यादा अमूंट ऑप करन्ट चाहिए तो हमें क्या करना पड़ेगा कॉंबिनेशन ऑफ जो मैंने यहाँ पर पहले लिखा है सीरीज में हैं और पैरलेल में हैं आईए वन पाइव वन सीरीज एंड पैरलेल पढ़ते हैं तो अगला टापिक जो होगा यहाँ पर वो सेल्स इन सीरीज कॉंबिनेशन क्या सेल्स इन सीरीज कॉंबिनेशन जैसे मैं ने बताया यह मारा सीरीज कॉंबिनेशन का एक्जामपल हुआ पर आप हम इसे अपना सिंबोलिक फॉर्म में जैसा हम जब पिजिक्स में बनाते हैं उस तरहीं जैसे फिगर भी डॉक करेंग और जानेंगे सो स्टार्ट करते हैं हिर सेल्स आर कनेक्टे इन सीरीज वन यह आर जोंड इंट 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 करक्त जब इन्टुएंट जॉइन करते हैं तो हमारा सीरीज कॉंबिनेशन होता है अब इसका फिगर कैसा होगा तो इसका फिगर आए दिखते हैं कैसा दिखेगा हमाएं पास सेल का जो सिंबोलिक इस्ट्रक्चर था बहुत ऐसा है और अग जयां है तो यह पर हमाएप इसका एमएफ विट आ है ना डग्रामत या अनी साथ हिसाथ दूसरा मराएंगे EMF और उसका resistance तीसरा बनाते हैं ड्रॉप करते हैं आपर अगें EMF with resistance और मैंने का किया end to end से जॉइन किया और इसे मैंने एक external resistance से जोड़ दिया तो अंदर EMF ER ENR Capital R external resistance तो इसके across जो voltage ड्रॉप होगा वो क्या होगा वी मान लेते हैं अब जब हमारे पास battery लगी होई है तो एक current भी यहां पर run करेगी है न अफ्लोग करेगी कि नहीं करेगी यह current हो से यह हमारा combination हो गया cells का in series यहां पर जैसे हम resistance में add करते हैं कुछ points थे हमारे पास यहां भी हैं और वह points क्या हैं आईए उनके बारे में जानते हैं ठीक है सो मैं साथ में रखता हूं इसको ताकि आप पूप प्रॉब्लम नहों यह मैं पास combination हैं सो point number one वो notes क्या हैं the emf of the battery is the sum of the individual individual इम्स पासे ही बना है बैटरी का जो टोटल यह मैं फोगा वो सभी individual इम्स के यह सेल्स के इम्स के सम के बराबर होगा next point is the current और यह हम सीजीज की बात करना है ना रख्येगा दक करेंट in each cell is the same and is identical identical with the current in the entire arrangement यानि कि जब हम सेल को सिरीज में जोड़ रहे हैं तो जो current है वो एक particular current बनेगी इन सभी को मिलाकर एक खी current सभी में इस तरह से रन करेगी खीके ना एक सेम होगा identical होगा खीके थार्ड पोंट इस दे टूटल इंटर्नल रेसिस्टेंस और इंटर्नल रेसिस्टेंस और बाठर्नल रेसिस्टेंस और शाद्रनल रेसिस्टेंस में रेसिस्टेंस ना यानिए इंटरण सिस्टेंस जो हमारा बैटरी का है वो जोबी सेल का इंडीविज्वल एसिस्टेंस है सबीह के किस इंटरार्न सिस्टेंस की सम्टी के बराबर होगा फूरी बैटरी ये ये कुछ पॉइंट्स थे ठीक तुझ है टोटल एम्फ ओफ दा बैटरी इस इक्वल टो एन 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 इन इंटु एम्फ है ना मतलब क्या हुआ मतलब जितने भी नंबर ओफ आपने लगा हैं इंडिविज्वल सेल्स के लिए नंबर ओफ सेल्स तो सभी का मुल्टिपल है ना एक का मने बराबर बराबर मनीजे लगा दिया है तो एन इंटु दाट एम्फ ना टोटल इंटर्नल एसिस्टेंस एस यूज्वल जैसे मैंने भी उपर बात करी है तो टोटल इंटर्नल रेसिस्टेंस आफ बैटरी इस ओल्वेज एन इंटु आर इक्वल है तब क्या थो रही है अब अगर पूरे सर्किट में रसिस्टेंस की बात करेंगे तो टोटल इसिस्टेंस की बात करेंगे पूरे सर्किट में तो वो क्या होगा तो अप्र इंटर्नल एसिस्टेंस की प्लस आर अब देखिए यह सीरीज में जूड़ा है है ना है टू टेल है टू टेल जुड़े होएं अशिराद ये भी चुड़ाओ तो सीरीज में हैं तो क्या होगा टोटल रेसिस्टेंस सभी का सम हो जाएगा पुर्ष सर्कृट के लिए अब फॉर्मुला क्या है मारे पास फॉर्मुला है करेंट i is equal to n e upon n r plus r जैसा कि हम कहते हैं potential upon resistance is current so total mf upon total resistance है ना current की value हो गई अब यहां पर कुछ conditions है हमारे पास if r is very very less than n r सबोस्कित जो resistance आपने लगा रखा है external वो बहुत कम होता है है तो final result हमारा हो जाएगा यानि हम इसको नेंगे कुछ भी जोड़ते हैं इसमें हमने हस्तों में अगर point zero zero one जोड़ा तो क्या मतलब निकला है ना so total value of current क्या हो जाएगी क्या हो जाएगी क्या हो जाने वाला है तो जो एक कर एक cell में जो हमारी current slow कर रही थी वही सभी में होगी क्योंकि series में जुड़ा हुआ है वही एंसे एंसे लोगा आप इसको इस तरह से उना सकते हैं यह और कुछ नहीं है इन सारी बातों का क्या conclusion निकला so conclusion is this when the internal resistance is negligible in comparison to the external assistance then the cells are connected in series to get the maximum current है ना जो इंस्टर्न असिस्टेंस क्या हो जाएगा internal resistance negligible हो जाएगा उस समय सीरीज में सबसे ज्यादा या maximum current flow करती है कि क्लियर क्योंकि external तो हमने कुछ लगाई रखका इंटर्नल हो रहा है वहाँ पर यानि बैटरी में सेल में कोई resistance नहीं है तो current maximum होगी उस ज्यादा फिर नहीं हो सकती कि I hope क्या आपको समझ में आया अब बढ़ते हैं हम parallel combination के लिए parallel combination में क्या का terms क्या का conditions हमारे पास आती हैं सो कम टू पार्लेल combination पैरलेल combination पैरले combination किसका सेल्स का तो पैरले combination में अगर हम बात करें तो इस तरह से इसको लिखेंगे cells are set to be connected connected in parallel when they they are joined positive to positive and negative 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 term such that such that current is divided divided आप ज्यान दीजिए वहां पर करण्ट सेम जा रही थी यहां पर करण्ट डिवाइड हो रही है divided between the cells करेक्ट यह हमारा पोटा parallel combination को में डिफाइन किया कि जब वो positive to positive and negative to negative connected होंगे और की terminals के according उस समय करेंट भी क्या होगी डिवाइड हो जाएगी हमने इस तरह से connect किया आप बादे की जान से एक सेल कि दो सेल और यह तीज़ता से तीन लेकर बात कर रहे हैं आपर और तीनों को मैंने फिट क्या किया जोग गया parallel combination में head to head एक साथ यानी positive to positive एक साथ and negative to negative एक साथ और फिर इसके across हमने एक external assistance लगाया इधार यह external assistance आ रहे है MFE का with our assistance MFE with our assistance MFE with our assistance अब होगा क्या टोटल एक current I amount की यह आपर रोकर रही है और जो individual current यह लोग दे रहे हैं like I1, I2, I3 भाई अभी तो हमने सभी का EMF और resistance सेम रखता हुआ है पर हम different रखेंगे तो different आएगा current यहां पर आने के बात पर से divide हो जा रही है वापस इदर अलग-अलग है ना यह हमारा parallel combination है इसमें भी हमारे पास कुछ notes है है जैसे हमने current की conditions रेना resistance की condition बताई series में वैसे ही हम parallel के लिए बात करते हैं है जो here is point no.1 The EMF of the battery is the same as that of a single cell सिंगल सेल का जो एम फोता है वही पुरी बैटरी का एम फोगा है ना यहां पर क्या है पुरी बैटरी का फर यहां पर करन्ट के मांट फिक चेंज हो जाएगी कि नेक्स्ट पॉइंट इस कि दख करेंट कि इन इन दा एक्स्टर्नल कि सर्केट कि इस डिवाइड़ कि डिवाइड हो जाएगी इक्वाइड अब यहां पर इक्वाइड रहा है यहां पर यहां पर से जा रहा है तिस पर क्या होगा आइवाइट्री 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 आपको तीन है तो डिवाइड़ जाएगी और क्या पॉइंट है यहां पर हमाएपास पहले किसमें क्या होता है दरसे प्रोकल कि अगर दा कि टोटल इंटर्नल कि रेसिस्टेंस अ हमाईट्री के टिवाइट्री आपकोוד रिवाइट्री आपकोुण अगर्टीody आपको कि आपको रिवाएट्रा आपको अगर्ट्री है आप आप मोगिस्ब्र क्वेश्टेंस को में है ना सो उसी तोत्रा यहाँ पर संप रिष्प्पर्ल बन जाएगा या निकी सम फरेंगे क्या होगी कि यह में कैसा होगा और इसका रेस्टेंसर इंटर्नल वान पिस तो टो टो टल एमफ की बात हमने की ओ सिंपॲी की इमफ बैटरी का चेंज नहीं होता इंटरनल इसिस्टेंस की बात करें अगर पैनल और यॉटेल इंटर्नाव रेसिस्तेंज औक ऑबैटरी जाएगा अधा हो जाएगा आधा हो जाएगा औरसुटीकित पयराए अधा हो जाएगा यानि की रिशिप्तोकल फिर हो पाउन फिर अपान हो जाएगे लॉटेन टोटल इस टेंस वदयों दा सर्कित वो कैसा हो जाएगा तो r by n plus time of r क्योंकि फिर इसके बाद जो उसका equivalent निकला उसके बाद तो कैसा है इसके बाद तो कैसा है यह series में है तो इसलिए उसको plus correct so the current current कितनी होगी उस circuit में फिर and e upon if n e upon nr plus small r आप सोल करके देखेंगे एक एक यह वालवा देखेंगे टिक है नौ condition is कि if r is very very less than if r is very very less than r by n then current is simply n upon e n into e by r और अगर in case हमारे पास second condition इस तरह से होती है कि ryn internal resistance equivalent internal resistance निकला हुआ है वो कापी कम होता है external resistance से so i is equal to e by r यहाँ पर e हमारा यह में पर ध्यान रखेंगे यह पर गारा नहीं सोचिएगा correct यह हमारे पास दो condition यहाँ पर आई so what is the conclusion conclusion यह निकला when external resistance is negligible in the compression to the internal system any external assistance अगर negligible है in the compression of internal assistance equivalent internal assistance then the cells are connected in parallel to get maximum current आपको यह बात यहाँ पर नोटिस करने है कि maximum current कब मिल रहा है उसमें था कि internal resistance external resistance होता है तब मैक्सिमम यहाँ पर external negligible होता है in compression to internal resistance तब मैक्सिमम करेंड यह आज का टॉपिक था combination of cells रिवाइस करिए पढ़िए अपने मुख से जो भी प्रावलावाती है है प्राइट करें तैंक यू फूर वच्चिंग चैनल तो